हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Dear Guruji. तो आज के इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे आपके बीएड एग्जाम के लिए जीके जीएस के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप सब लोग क्लास को अपने सपोर्ट करें, क्लास को अपने मिल करके शेयर करें ताकि इसका बेनिफिट और भी लोगों को मिले। प्लीज़ फ्रेंड्स अपनी क्लास को आप लोग सपोर्ट करें, शेयर करें, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन। फ्रेंड्स अगर आपको क्लास अच्छी लगे, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बट इससे पहले आप सब लोग प्लीज़ अपने क्लास को शेयर ज़रूर कर दें, ठीक है। डियर फ्रेंड्स सब लोग क्लास को अपने फटाफट से शेयर कीजिए। तो आपका पहला क्वेश्चन है कि ऋग्वेद में गंगा और यमुना का वर्णन कितना है? What is the description of Ganga and Yamuna in Rigveda? तो फ्रेंड्स गंगा और यमुना का जो वर्णन मिलता है ऋग्वेद में कितना है बताइए। आपके ऑप्शंस हैं गंगा तीन बार, यमुना एक बार। नेक्स्ट ऑप्शन यमुना तीन बार, गंगा एक बार, यमुना दो बार, सॉरी गंगा दो बार, यमुना तीन बार, या यमुना एक बार, गंगा चार बार। बताइए फटाफट से कमेंट करें कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। चलिए तो अगर हम बात करें आपके आंसर की, तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन बी, यमुना तीन बार, गंगा एक बार। देखिए ऋग्वेद में गंगा और यमुना नदी का जो वर्णन है तो उसमें यमुना हमको तीन बार वर्णित की गई है और गंगा एक बार। क्लियर, ऑप्शन बी जिनका आंसर आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था कि वाजसनेयी किस वेद से संबंधित है? Vajasaneyi is related to which Veda? आपके ऑप्शंस हैं ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद या अथर्ववेद। बताइए कि वाजसनेयी किस वेद से संबंधित है। चलिए आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यजुर्वेद। क्लियर, तो वाजसनेयी जो है यजुर्वेद से संबंधित है। ओके, वाजसनेयी संहिता जो है शुक्ल यजुर्वेद से संबंधित है, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है, शुक्ल यजुर्वेद से। क्लियर, चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि अशोक का तेरहवां शिलालेख जो सबसे लंबा शिलालेख है किसकी जानकारी देता है? The thirteenth inscription of Ashoka which is the longest inscription gives information about. तो अशोक का तेरहवां शिलालेख किसकी जानकारी देता है बताइए। आपके ऑप्शंस हैं धम्म के नियम, अगला ऑप्शन आपका दिया गया है कलिंग युद्ध, राजकीय नियम या शिलालेखों का उद्देश्य। बताइए कि अशोक का तेरहवां शिलालेख जो सबसे लंबा शिलालेख है ये किसकी जानकारी देता है, कमेंट करें।
ऑप्शन बी कलिंग युद्ध, ठीक है। तो अशोक का तेरहवां शिलालेख जो है कलिंग युद्ध की जो जानकारी है वो देता है, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि कलिंग की जानकारी, युद्ध की जानकारी कौन सा शिलालेख देता है, तो तेरहवां शिलालेख देता है। ओके, ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन में बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। चलिए फटाफट से अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? वेरी इजी क्वेश्चन। तो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया बताइए। आपके ऑप्शंस हैं स्कंदगुप्त, नेक्स्ट ऑप्शन कुमारगुप्त, समुद्रगुप्त या चंद्रगुप्त प्रथम। बताइए नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया? चलिए तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा बी, ठीक है, कुमार गुप्त। तो ठीक है, ये नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना गुप्त वंश के राजा कुमार गुप्त ने की थी। ओके, ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा बी आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका, चंदेल राजा किस मंदिर से संबंधित थे? The Chandel Raja belonged to which temple? Option है आपके खजुराहो, नेक्स्ट ऑप्शन हम्पी, महाबलीपुरम या अजंता। तो चंदेल राजा किस मंदिर से संबंधित थे बताइए। आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए खजुराहो, ठीक है। तो फ्रेंड्स चंदेल राजा खजुराहो मंदिर से संबंधित थे। ओके, इसके अलावा खजुराहो जो है चंदेल साम्राज्य की प्रथम राजधानी थी, ये भी याद रखिएगा। तो खजुराहो था वो चंदेल साम्राज्य की प्रथम राजधानी था, क्लियर। और चंदेल जो वंश है, ठीक है, तो चंदेल वंश और खजुराहो के संस्थापक कौन थे? तो ये थे हमारे चंद्रवर्मन। ओके, तो अगर आप अपना आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन ए चुने हुए हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चंदेल राजाओं में जो खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिरों का निर्माण भी कराया था। ऑप्शन नंबर ए जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि मौर्य काल में भवन निर्माण के लिए किसका प्रयोग किया जाता था? Which was used for building construction during Mauryan period. Maurya काल में भवन निर्माण के लिए किसका यूज होता था? आपके ऑप्शंस हैं लकड़ी, ईंट, पत्थर, इनमें से कोई नहीं। बताइए।
ऑप्शन ए लकड़ी, ठीक है। मौर्य काल में भवन निर्माण की लकड़ियों का यूज होता था, ठीक है। अब मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? मौर्य वंश की, ठीक है, आपको पता ही है। आपसे पूछेगा कि मौर्य वंश का अंतिम राजा कौन था? बृहद्रथ था। इसकी हत्या पुष्यमित्र शुंग ने की थी, जो कि उसका सेनापति था, और उसके बाद में उसने शुंग वंश की स्थापना की थी। क्लियर? तो ऑप्शन ए जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्न, निम्न में से, अ, पुष्यमित्र शुंग द्वारा बृहद्रथ के तख्ता पलट का उल्लेख है। तो किसमें जो है पुष्यमित्र शुंग द्वारा बृहद्रथ के तख्ता पलट का उल्लेख है? आपके ऑप्शंस हैं पतंजलि के महाभाष्य, नेक्स्ट ऑप्शन कल्हण के राजतरंगिणी, अगला ऑप्शन है आपका बाणभट्ट के हर्षचरित या कालिदास के मालविकाग्निमित्र। बताइए तो पुष्यमित्र द्वारा बृहद्रथ के तख्ता पलट का उल्लेख किसमें है? आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आप चुने हैं ऑप्शन नंबर सी, बाणभट्ट के हर्षचरित। ओके, तो बाणभट्ट के हर्षचरित में मिलता है। मैंने अभी आपको क्या बताया था, जो पुष्यमित्र शुंग था, ठीक है, इसने बृहद्रथ की हत्या की थी और बृहद्रथ मौर्य वंश का अंतिम राजा इस प्रकार हुआ, ठीक है। हत्या करने के बाद में पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की। ओके, चलिए, तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन सी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए, और ये कल्हण की राजतरंगिणी, इसमें क्या मिलता है? तो इसमें कश्मीर के राजाओं का इतिहास मिलता है। ओके, अगर आप अपना आंसर ऑप्शन सी चुन रहे हैं तो ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपके लिए। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका, दिल्ली के लौह स्तंभ का निर्माण किस काल में हुआ था? Very easy question. In which period the iron pillar of Delhi was built? Delhi के लौह स्तंभ का निर्माण किस काल में हुआ था? आपके ऑप्शंस हैं गुप्त काल, मौर्य काल, सातवाहन काल या शुंग काल। बताइए दिल्ली के लौह स्तंभ का जो निर्माण है ये किस काल में हुआ था?
ऑप्शन ए, गुप्त काल में, ठीक है। इसमें ये दिल्ली के लौह स्तंभ का जो निर्माण है, याद रखिएगा ये गुप्त काल में हुआ था। क्लियर। इसके अलावा इसमें लगभग, अ, जो ये सोलह सौ, ये सोलह सौ वर्षों से बना हुआ है। इसकी विशेषता क्या है? इसमें जंग नहीं लगता है, ठीक है। ऑप्शन ए जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका कि नवपाषाण कालीन स्थान कुचाई और गोलबाई शासन कहाँ है? Where are the Neolithic site Kuchai and Golbai Sasan? Kuchai और गोलबाई शासन कहाँ है बताइए। आपके ऑप्शंस हैं महाराष्ट्र, नेक्स्ट ऑप्शन बिहार, उड़ीसा या मध्य प्रदेश। नवपाषाण कालीन लीन स्थान जो है कुचाई और गोलबाई, ये कहाँ पर है कमेंट करें। आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उड़ीसा, ठीक है। तो कुचाई और गोलबाई दो नवपाषाण इतिहास के स्थान है और ये उड़ीसा राज्य में है, ठीक है। किस नदी के किनारे है पूछ ले तो उड़ीसा में मंदाकिनी, ठीक है, तो उड़ीसा में ये मंदाकिनी नदी के तट पर है। ऑप्शन सी जिनका भी आंसर आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ओके, चलिए ले चलते हैं आपको हम आगे इस क्लास के फटाफट से अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, ध्यान से पढ़िएगा। प्रश्न में आपसे पूछा गया था कनिष्क की प्रमुख राजधानी थी, the main capital of Kanishka was. बताइए फ्रेंड्स कि कनिष्क की प्रमुख राजधानी क्या थी। आपके ऑप्शंस हैं पुरुषपुर, नेक्स्ट ऑप्शन तक्षशिला, मथुरा या पाटलिपुत्र। बताइए कनिष्क की प्रमुख राजधानी क्या थी। वेरी गुड, आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, पुरुषपुर, ठीक है। तो कनिष्क की प्रमुख राजधानी पुरुषपुर थी। इसके अलावा तक्षशिला, मथुरा और पाटलिपुत्र, ठीक है। तक्षशिला, मथुरा और पाटलिपुत्र ये क्षेत्रीय राजधानियां थी, ठीक है। तो ऑप्शन ए जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं फटाफट से आपके लिए इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है आपका, चालुक्य वंश की स्थापना किसने की? Who founded the Chalukya dynasty? बताइए चालुक्य वंश की स्थापना किसने किया? आपके ऑप्शंस हैं पुलकेशिन द्वितीय, पुलकेशिन प्रथम, विष्णुवर्धन या कीर्तिवर्धन। बताइए who founded the Chalukya dynasty, यानी कि चालुक्य वंश की स्थापना किसने की? देखिए वातापी के चालुक्य वंश की स्थापना जो है चालुक्य सॉरी पुलकेशिन प्रथम ने किया था। किसने? पुलकेशिन प्रथम ने किया था। ओके, और वातापी को जो है अपनी राजधानी बनाया था। वातापी जिसको आधुनिक बादामी के नाम से जानते हैं, ठीक है, वातापी को अब हम बादामी के नाम से जानते हैं, इसको इसने अपनी राजधानी बनाया था। अगर आप अपना आंसर ऑप्शन बी चुने हुए हैं डियर फ्रेंड्स, बिल्कुल सही आंसर है आपके लिए ये। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि द्वितीय जैन संगीति कहाँ हुई? Where did the second Jain council take place? द्वितीय जैन संगीति कहाँ हुई थी? आपके ऑप्शंस हैं वल्लभी, वैशाली, पाटलिपुत्र या राजगृह। बताइए कि द्वितीय जैन संगीति कहाँ हुई, कमेंट करें फटाफट। चलिए आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नहीं होगा वल्लभी। ठीक है, द्वितीय जैन संगीत जो है वल्लभी में हुई थी। कब? तो 512 ईस्वी में, याद रखिएगा। ओके, इसमें 12 अंग और उपांग की रचना हुई थी। तो वल्लभी में जो दूसरी जैन संगीत हुई थी कब? 512 ईस्वी में, याद रखिएगा। अगर आप अपना आंसर ऑप्शन ए चुने हुए हैं, बिल्कुल सही आंसर है ये आपके लिए। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किस सातवाहन राजा ने सर्वप्रथम राजा के नाम के सिक्के जारी किए? Which Satavahana king first issue coins in the name of the king? बताइए तो किस सातवाहन राजा ने सर्वप्रथम राजा के नाम के सिक्के जारी किए थे? आपके ऑप्शंस हैं शातकर्णी प्रथम, नेक्स्ट ऑप्शन गौतमीपुत्र शातकर्णी, यज्ञश्री शातकर्णी या हाल। बताइए किस राजा ने सर्वप्रथम, सॉरी, किस सातवाहन राजा ने सर्वप्रथम राजा के नाम के सिक्के जारी किए थे? कमेंट करें।
ऑप्शन फर्स्ट शातकर्णी प्रथम। ओके, ऑप्शन ए जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, ठीक है। तो शातकर्णी प्रथम, क्लियर। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। शातकर्णी प्रथम का संबंध किससे है? तो देखिए इसने सबसे पहले राजा के नाम के सिक्के जारी किए थे। ओके, इसके अलावा जो सातवाहन वंश है ये आंध्र प्रदेश में राज्य करने वाला प्राचीन ब्राह्मण वंश था, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। अब ये कहाँ से कहाँ तक इसका साम्राज्य फैला हुआ था? ये कर्नाटक से मध्य प्रदेश, गुजरात, ठीक है, इन सब राज्यों में ये सातवाहन साम्राज्य फैला हुआ था। और शातकर्णी प्रथम जो था इसने सबसे पहले राजा के नाम के सिक्के जारी किए थे। आगे समझ में? चलिए देखते हैं इस क्लास का हम फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि गुफकरौल प्रागैतिहासिक स्थल भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? In which state और union territory of India is the Gufkral prehistoric site located? तो गुफकरौल प्रागैतिहासिक स्थल भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है बताएं। आपके ऑप्शंस हैं राजस्थान, नेक्स्ट ऑप्शन जम्मू और कश्मीर, कर्नाटक या उत्तराखंड। गुड क्वेश्चन। तो गुफकरौल प्रागैतिहासिक स्थल भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है बताएं फटाफट से। आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। ओके, कहाँ पर है? तो जम्मू कश्मीर में है। ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, ठीक है। और इसने जो है पिट आवासों का प्रमाण दिया है, ठीक है। गुफकरौल जो है इसने पिट आवासों का भी प्रमाण दिया है, याद रखिएगा। ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत में पाए गए मेगालिथ किस काल के हैं? Megalith found in the South India belong to which period? दक्षिण भारत में पाए गए जो मेगालिथ हैं ये किस काल के हैं? आपके ऑप्शंस हैं पुरापाषाण काल, नेक्स्ट ऑप्शन मध्य पाषाण काल, नवपाषाण युग या लौह युग। बताइए दक्षिण भारत में पाए गए मेगालिथ किस काल के हैं, बताइए फटाफट से। आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, लौह युग, ठीक है। जो मेगालिथ है ये लौह युग के हैं। अगर आप अपना आंसर ऑप्शन डी चुन रहे हैं तो फ्रेंड्स बिल्कुल सही आंसर है आपके लिए। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन।
डियर फ्रेंड्स, आपका अगला प्रश्न है कि वैदिक अनुष्ठानों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा दिव्य संदेशवाहक है जो प्रार्थनाओं को प्राप्त करता है और उन्हें स्वर्गीय क्षेत्रों में पहुंचाता है? चलिए बताइए, वैदिक अनुष्ठानों के अनुसार आपको बताना है। आ, बताइए, according to the Vedic rituals who among the following is the divine messenger who receives prayers and delivers them from heavenly realms? आपके ऑप्शंस हैं कि सोम, वरुण या इंद्र। बताइए। चलिए, आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अग्नि। कौन? तो अग्नि। ऑप्शन ए जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, ऋग्वैदिक काल में दासों का दूसरा नाम क्या था? What was the other name of Das in Rigvedic period? ऋग्वैदिक काल में दासों का दूसरा नाम बताइए क्या था? आपके ऑप्शन है आवृत, नेक्स्ट ऑप्शन यदु, तुवर्षा या द्रुह्यु। कमेंट करें। वैदिक काल में जो है, सॉरी, दासों का दूसरा नाम बताइए क्या था? चलिए, आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो इनको आवृत कहते थे। इसके अलावा आवृत के अलावा इनको दस्यु के नाम से भी जानते थे। ठीक है, और दास तो कहते ही थे। क्लियर? तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन ए आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से कौन सी कर्मकांडी शिक्षाएँ वेदों के सूक्तों से जुड़ी हुई हैं? Which of the following ritualistic teachings are associated with hymns and hymns and of the Vedas? तो कौन सी कर्मकांडी शिक्षाएँ वेदों के सूक्तों से जुड़ी हुई हैं? आपके ऑप्शंस दिए गए हैं ब्राह्मण, उपनिषद, आरण्यक या इतिहास। बताइए ये कौन सी कर्मकांडी शिक्षाएँ वेदों के सूक्तों से जुड़ी हुई हैं? बताइए।
चलिए आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा ए, ब्राह्मण। ठीक है, वेदों के सूक्तों से जुड़ी हुई जो कर्मकांडीय शिक्षाएँ हैं इनको ब्राह्मणों के रूप में जाना जाता है। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें उपनिषद की, तो उपनिषद हिंदू धर्म के महत्वपूर्ण श्रुति धर्म ग्रंथ हैं। ओके, फिर आरण्यक क्या है? तो आरण्यक हिंदू धर्म के पवित्रतम और सर्वोच्चतम, अ, ग्रंथ वेदों वाला खंड है। क्लियर, याद रखिएगा। अगर आप अपना आंसर ऑप्शन ए चुने हुए हैं तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल सही आंसर है आपका। ठीक है, चलिए देखते हैं फटाफट से इस क्लास का हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राधिकरण विरासत की प्राथमिकता देता है जो पत्नी को रखता है, उसके बाद बेटों के तुरंत बाद बेटियाँ होती हैं। चलिए बताइए, तो आप देख रहे हैं कितने अच्छे क्वेश्चंस आपके सामने हैं। आ, बताइए, which of the following authority gives priority to the inheritance which the wife holds followed immediately by the sons followed by the daughters. आपके ऑप्शंस हैं बृहस्पति, नेक्स्ट ऑप्शन याज्ञवल्क्य, नारद, या इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा प्राधिकरण विरासत की प्राथमिकता देता है जो पत्नी को रखता है उसके बाद तुरंत, सॉरी उसके बाद बेटों के तुरंत बाद बेटियाँ होती हैं। चलिए, तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, याज्ञवल्क्य। कौन सी स्मृति है ये? याज्ञवल्क्य। ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आ रहा हुआ है, ये हमारा इस क्वेश्चन में फ्रेंड्स बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए देखते हैं इस क्लास का हम फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपका है अब, मल्ल राज्य की राजधानी कहाँ स्थित थी? Where was the capital of Malla kingdom located? तो फ्रेंड्स मल्ल राज्य की राजधानी कहाँ स्थित थी बताइए। आपके ऑप्शंस हैं रामग्राम, नेक्स्ट ऑप्शन पावा, सुपुत या मिथिला। बताइए मल्ल, मल्ल राज्य की राजधानी कहाँ थी? चलिए ऑप्शन बी पावा। ठीक है, तो अगर आप अपना आंसर ऑप्शन नंबर बी चुने हुए हैं तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। मल्ल राज्य की राजधानी कहाँ स्थित थी? पावा में स्थित थी। ओके, चलिए माय डियर फ्रेंड्स ले चलते हैं आपको हम फटाफट से अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न है, अशोक के सभी स्तंभ अभिलेखों में कौन सा सबसे लंबा है? बताएं। Which of the sorry which is the tallest among the pillars pillar inscription of Ashoka? तो अशोक के सभी स्तंभ अभिलेखों में सबसे लंबा कौन है? आपके ऑप्शंस हैं सातवां स्तंभ शिलालेख, नेक्स्ट ऑप्शन छठा स्तंभ शिलालेख, पांचवां स्तंभ शिलालेख या तीसरा स्तंभ शिलालेख। बताइए अशोक के सभी स्तंभ अभिलेखों में कौन सा सबसे लंबा है, कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स, आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, सातवां स्तंभ शिलालेख। सातवां स्तंभ शिलालेख जो है ये मौर्य सम्राट अशोक द्वारा धम्म के लिए बनाया गया था। ठीक है, धम्म के कार्यों को का जो है इसमें विवरण मिलता है। इसके अलावा इन्होंने कहा कि सभी संप्रदाय आत्मनियंत्रण और मन की पवित्रता दोनों चाहते हैं। ये भी उल्लेख हमारा सातवें स्तंभ शिलालेख में ही मिलता है। अगर आप अपना आंसर ऑप्शन नंबर ए चुने हुए हैं तो बिल्कुल सही आंसर है ये आपका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपका है कि किस शिलालेख में विहार यात्राओं यानी कि शाही यात्रा को धम्म द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था? In which inscription did vihara yatras और royal journey were replaced by the Dhamma yatra? अच्छा प्रश्न, ध्यान से पढ़ लीजिए। किस शिलालेख में विहार यात्राओं को धम्म यात्रा द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था? आपके ऑप्शंस हैं सातवां शिलालेख, पांचवा शिलालेख, आठवां शिलालेख या दसवां शिलालेख। बताइए। आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आठवां शिलालेख। इसमें तो आठवें शिलालेख में शाही यात्राएं, जिन्हें विहार यात्राएं भी कहा जाता था, इनको धम्म यात्राओं द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था। ओके, और ये बोधगया के लिए अशोक की पहली धम्म यात्रा का वर्णन मिलता है इसमें। ठीक है, अगर आप अपना आंसर ऑप्शन सी चुने हुए हैं, वेरी गुड। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा स्तंभ शिलालेख धम्म शब्द को परिभाषित करता है? Which of the following pillar inscription defines the word Dhamma? तो धम्म शब्द को कौन सा स्तंभ शिलालेख परिभाषित करता है? आपके ऑप्शंस हैं पहला स्तंभ शिलालेख, नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया दूसरा स्तंभ शिलालेख, तीसरा स्तंभ शिलालेख या पांचवा स्तंभ शिलालेख। बताइए कौन सा स्तंभ शिलालेख धम्म शब्द को परिभाषित करता है?
आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, दूसरा स्तंभ शिलालेख। ठीक है, सेकंड पिलर इंस्क्रिप्शन, दूसरा स्तंभ शिलालेख है ये, धम्म के शब्द को परिभाषित करता है। अगला प्रश्न, मौर्य काल के या मौर्य काल में निम्नलिखित में से किसे बाजार के अधीक्षक के रूप में जाना जाता था? बाजार के अधीक्षक के रूप में किसको जाना जाता था बताइए। Who among the following was known as market superintendent superintendent during the Mauryan period? आपके ऑप्शंस हैं पान्याध्यक्ष, पौत्वाध्यक्ष, संस्थाध्यक्ष, रूपदर्शक। तो ये फ्रेंड्स संस्थाध्यक्ष को जानते थे। ठीक है, ऑप्शन सी जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न है कि मौर्य राजाओं विशेष रूप से अशोक ने निम्नलिखित में से किस कला रूप को अत्यधिक संरक्षण दिया था? आपके ऑप्शन है पत्थर की मूर्तियां, रिंग स्टोन, डिस्क स्टोन, टेराकोटा की मूर्तियां, स्तूप वास्तुकला। इनमें से पांच चीजों में से आपको बताना है, ये आपके कोड दिए गए, इनको हम हाइड कर देते हैं अभी के लिए। आप बताइए कि मौर्य राजाओं ने जो है किस कला रूप को सबसे अधिक संरक्षण दिया था? आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा, देखिए इसमें सब कुछ दिया था तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ओके चलिए, तो फ्रेंड्स आज की इस क्लास में इतना ही रखते हैं। ठीक है, तो माय डियर फ्रेंड्स जो हमने क्लास में डिस्कस किए हैं क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, तो मैं आपका नया टीचर, मेरा नाम शिवम है। ठीक है, इससे पहले भी मैंने आपको इस चैनल पर पढ़ाया हुआ है, कुछ प्रॉब्लम के चलते डिसकंटिन्यू करना पड़ा था, बट हम फिर से वापस आ गए आपके साथ में। तो बिल्कुल धमाकेदार क्लासेस करेंगे, आप लोग भी इस क्लास को सपोर्ट कीजिएगा, क्लास को अपने शेयर कीजिएगा। ओके चलिए फ्रेंड्स, तो आज की इस क्लास में इतना ही। मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूँ आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए फ्रेंड्स जो है आप लोग अपना ख्याल रखिए, ठीक है, पढ़ाई करते रहिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए हम लेकर के आएंगे। क्लास को भी ज़रूर देखिए। ओके चलिए फ्रेंड्स, मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूँ आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप सब लोग अपना ध्यान रखें, सेफ रहें, पढ़ाई करते रहें। Take care friends, bye bye.